टाटा मोटर्स का अपने पोर्टफोलियो का विस्तार जहां पर कस्टमर्स को बहुत सारी रेंज प्रदान करने वाला है और बहुत अच्छे अच्छे विकल्प देने वाला है, चाहे वो पंच जैसी एसयूवी हो या फिर सीएनजी में आने वाली नई गाड़ियां हों। वहीं पर टाटा मोटर्स के कंपटीटर को ज़बरदस्त टेंशन देना होने वाला है और इसी पोर्टफोलियो का विस्तार करते हुए टाटा मोटर्स एक और शानदार गाड़ी लॉन्च करने की तैयारी में है, जो मिड साइज की एसयूवी होगी। और दोस्तों, ये गाड़ी कंपनी के पोर्टफोलियो में नेक्सन और हैरियर के बीच में फिट होगी। और बात करें इस नए मॉडल की तो 4.3 मीटर का ये होने वाला है। इस कार का प्रोडक्शन मॉडल के नेम हालांकि अभी सामने नहीं आया है, पर इसे फ़िलहाल ब्लैक बर्ड नाम दिया गया है और ये कार सेगमेंट की बाकी कारों के लिए बड़ी चुनौती पेश करने वाली है। और इसकी भारत में सीधी टक्कर हुंडई क्रेटा से होगी, जहां पे हुंडई क्रेटा तीन इंजन ऑप्शंस में अवेलेबल होती है, जो कि किया सेल्टोस से लिए गए हैं। फर्स्ट है 1.4 लीटर टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन और 1.5 लीटर के पेट्रोल और डीजल इंजन, 1.5 लीटर पेट्रोल और डीजल इंजन। तो क्रेटा कह सकते हैं आप काफ़ी प्रीमियम टाइप की गाड़ी है। तो टाटा भी इसके कंपटीशन में अब एक शानदार प्रीमियम गाड़ी ब्लैक बर्ड को उतारने की तैयारी में है मिड साइज सेगमेंट के अंदर। और ये गाड़ी भी टाटा के ऑल न्यू एडवांस प्लेटफार्म पर तैयार की जाएगी, जिसे कहा जाता है अल्फा प्लेटफार्म, यानी कि agile light flexible advance platform, जिस पर कि एल्ट्रोज, एल्ट्रोज ईबी, इसके अलावा टाटा पंच जैसी गाड़ियों को डिज़ाइन किया गया है। और दोस्तों, ध्यान दे सकते हैं आप यहाँ पर कि यहाँ पर ब्लैक बर्ड काफ़ी शानदार होने वाला है, जो इसका प्रोडक्शन वर्जन होने वाला है बहुत ही शानदार होगा। डिज़ाइन की बात करें तो एसयूवी के सी पिलर में एक समान ब्लैक आउट पैटर्न है, जैसा कि हैरियर पर देखा गया है, और सामने की तरफ सिल्वर रूफ रेल्स और स्किड प्लेट इसे काफ़ी रग्ड लुक देती हैं। टाटा की ये all new five seater premium SUV सीधे तौर पर हुंडई क्रेटा, किया सेल्टोस और निशान किक्स को टक्कर देगी। मज़े की बात यह है कि टाटा मोटर्स नई एसयूवी एक काफ़ी ज़बरदस्त फीचर्स के साथ लॉन्च करने वाली है, जो अभी अनवील नहीं किया जा रहा है। हालांकि उसके बारे में जो रिपोर्ट्स आ रही हैं, बताया जा रहा है कि इसके अंदर world class advance driving assistant system भी दिए जाएंगे। तो काफ़ी शानदार ऑप्शंस अब आपको टाटा की गाड़ियों में, एडवांस सेफ्टी तो ऑलरेडी होती ही है, इसके अलावा और भी ऐसे फीचर्स मिलने वाले हैं जो करंटली केवल वर्ल्ड क्लास गाड़ियों के अंदर ही मिलते हैं। लंबाई में तो आपको हमने बता दिया है लगभग क्रेटा के समान ही होने वाली है। हाँ, इंजन के बारे में इसकी कुछ अपडेट हो चुका है कि ये नेक्सन के 1.2 लीटर टर्बो पेट्रोल इंजन के साथ भी आएगी, जो इसका और भी ज़्यादा शक्तिशाली वर्जन होगा, जो नेक्सन के 1.5 लीटर डीजल इंजन को भी उपयोग करेगी। तो सबसे अच्छी बात यह है कि डीजल और पेट्रोल दोनों विकल्प के अंदर ये लॉन्च होगी। और दोस्तों ध्यान रखने वाली बात यह है कि टाटा मोटर्स यहाँ पर हाइब्रिड को छोड़कर ईवी पर जाना चाहती है और ब्लैकबर्ड एसयूवी का एक इलेक्ट्रिक वर्जन भी लॉन्च होगा, जो इसके बारे में इंफॉर्मेशन मिल रही है। और जहाँ तक इसकी डिज़ाइन की बात है तो ब्लैकबर्ड के लिए फ्लैंक किए गए integrated LED day time running lights के साथ Blackbird add on sleek headlamp cluster है और बम्पर में ट्री एरो पैटर्न वाला फॉग लैंप है, जिसके नीचे चौड़े सेंट्रल एयर इनलेट और स्किड प्लेट है। Muscular bonnet, roof rails, high ground clearance Blackbird के एसयूवी कैरेक्टर पर जोड़ देते हैं। और इसी के साथ इंटीरियर को floating touch screen infotainment system के साथ Apple CarPlay, Android Auto, connectivity, multi speaker audio, sunroof आदि मिलने वाले हैं। और दोस्तों ये ब्लैकबर्ड टाटा की एसयूवी लाइनअप को पूरा करने वाली है, जहां पर कि आपके करंटली आप जानते हैं बहुत ही अच्छा इस समय सेलिंग पॉइंट चल रहा है। कुल मिलाकर जिस सेगमेंट की सबसे अच्छी डिमांड भी मार्केट में है, तो ये है ऑल टू ऑल टाटा की ऑल न्यू एसयूवी ब्लैकबर्ड के बारे में ऑल डिटेल्स। अगर ज़्यादा आप कुछ जानना चाहते हैं तो आप instagram पर हमारे साथ लाइव चैट कर सकते हैं डेली, और मिलते हैं हम इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट के साथ। तो अगर आप भी रहना चाहते हैं ऑटोमोबाइल टेक्नोलॉजी से अपडेट तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, प्रेस करें बेल का आइकॉन भी, ऑल नोटिफिकेशन सेट करें ताकि हर इंपॉर्टेंट वीडियो आपको टाइम से मिलती रही। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों।